तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो vivo pro kabaddi league है, इसका भाई जो आज के दिन का पहला मैच और टूर्नामेंट का अड़सठवां मैच जो कि खेला जाएगा Bengaluru Bulls versus Haryana Steelers के बीच में। तो इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो भाई वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा। बात करेंगे दोनों टीम्स के एक एक प्लेयर के बारे में, कौन सा प्लेयर आपके लिए क्या कुछ परफॉर्मेंस दे सकता है और कौन सा प्लेयर आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट रह सकता है, सारी चीजें आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। बस वीडियो को आपको एंड तक देख लेना और वीडियो का कोई भी पार्ट आपको यहां से स्किप नहीं करना है, अदरवाइज भाई इसमें आपका ही लॉस रहेगा। बट अगर आप वीडियो को एंड तक देखते हो तो, तो ये मेरी गारंटी, आप इजीली इस मैच में काफ़ी अच्छी जैकपॉट विनिंग कर सकते हो। अब चलिए भाई यहाँ पर बात कर लेते हैं मैच के बारे में। तो सबसे पहले भाई बात करेंगे यहाँ पर मैच की टाइमिंग की और बाकी सारी चीज़ों की, लेकिन उन सबसे पहले भाई एक चीज़ आपको बता दूं यार, देखिए अगर आपको फाइनल टीम चाहिए ना तो भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अभी के अभी जाइए और पहले टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर आप देखिए सिंगल हैंडेडली आपका भाई आपको विनिंग करवा रहा है, ये कल के मैचेज के रिजल्ट है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो कोई अपने आसपास भी नहीं है, यहाँ पर आप ही लोगों के जो कमेंट्स वगैरह वो आ रहे हैं, आप देख सकते हो बिल्कुल ईजिली जो बोलते हैं ना अल्ट्रा क्लीन स्वीप, वो मैं आपको यहाँ पर करके दे रहा हूँ। एक सिंगल सिंगल कॉन्टेस्ट भी हम यहाँ पर नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ईजिली हम यहाँ पर अल्ट्रा क्लीन स्वीप पे अल्ट्रा क्लीन स्वीप करते जा रहे हैं और लगातार आपको भाई आपको ऐसे ही विनिंग करवाता रहेगा। बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है और वीडियो में जो लॉजिकल चीज़ें होती है ना भाई, उन चीज़ों को आपको समझ के ही चलना है, तभी भाई आप विन कर पाओगे, ठीक है। ये नहीं है कि आपने टीम ली कॉपी पेस्ट कर दिया और आपने मतलब आप विन कर जाओगे, नहीं होगा भाई ऐसा, ठीक है। आपको वीडियो को ध्यान से देखना है, वीडियो का क्या मकसद है, वीडियो क्यों बनाई गई है, कौन से प्लेयर किस हिसाब के, सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में बताई जाएंगी और वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, तुरंत आप विनिंग कर लोगे इस मैच में, इतना मेरे को यकीन है भाई अपने प्रिडिक्शन पे, है ना। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर दोनों टीम्स के स्टार्टिंग सेवन की, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे, लेकिन उससे पहले भाई देख लेते हैं मैच की टाइमिंग। तो टाइमिंग रहेगी भाई सात बजकर तीस मिनट की। और भाई वीडियो बनाने में आज मैं थोड़ा सा लेट भी हो गया हूँ, तो वीडियो आप देखिए यहाँ पर ऑलमोस्ट दो घंटे बचे हुए हैं। जब आपको वीडियो मिलेगी तब ऑलमोस्ट भाई दो घंटे से भी कम का समय बचा होगा। क्यों? क्योंकि भाई मैं ऑलमोस्ट आपको इस टाइम तक वीडियो दे देता था, लेकिन आज मैं अभी इस टाइम रिकॉर्डिंग करने लग रहा हूँ, तो आप समझ सकते हो कि थोड़ा सा आज काम थोड़ा डिले चल रहा है, बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपको बस वीडियो को एंड तक देखना है, ठीक है। मैच की टाइमिंग शाम को सात बजकर तीस मिनट रहेगी। दोनों टीम्स की परफॉर्मेंस आप देख सकते हो, ग्यारह मैचेज में छः विन इन्होंने बेंगलोर वालों ने लिया है और चार इन्हें हार का सामना करना पड़ा और एक मैच में भाई ये टाई खेल कर आ रहे हैं, ठीक है। यानी कि भाई ठीक ठाक पोजीशन पर ये अभी विराजमान है। वहीं अगर बात करें हरियाणा स्टीलर्स की तो आप देख सकते हो ग्यारह मैच ही इन्होंने खेले, चार मैच इन्होंने जीते, पांच मैच ही हार के आ रहे हैं, जबकि भाई दो मैच इनके टाई में गए हैं। अब यहाँ पर इस मैच में कौन जीत सकता है भाई? देखिए जो रेडिंग डिपार्टमेंट है ना वो बेंगलुरु बुल्स का काफ़ी बेहतरीन है, और डिफेंस की बात करें तो डिफेंस में भी भाई बेंगलुरु बुल्स हरियाणा स्टीलर्स से आगे नजर आ रही है। बाकी गेम है, प्रिडिक्शन है, कोई भी जीत सकता है, बट जो मेरी प्रिडिक्शन रहेगी वो यहाँ पर इस मैच में सेवेंटी परसेंट रहेगी बेंगलुरु बुल्स के फेवर में, और तीस परसेंट चांस मैं दे रहा हूँ हरियाणा स्टीलर्स को इस मैच में विन करने के। अब बात करें भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, तो देखिए मेरे भाई टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि जो भी मेरी फाइनल अपडेट रहेगी, फाइनल टीम रहेगी ना, वो आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मैं दे रहा हूं, तो अभी के अभी जाइए, पहले टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, बाद में भाई बाकी और काम, ठीक है। अब यहाँ पर अगर बात करें बेंगलुरु बुल्स की स्टार्टिंग सेवन की, तो देखिए पहले स्टार्टिंग सेवन देखेंगे दोनों टीम्स की, उसके बाद जो एक दूसरे प्लेयर्स के साथ बैटल्स होती हैं वो देखेंगे, वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी, वही भाई मैच को डिसाइड करती हैं। यहाँ पर अगर बात करें बेंगलुरु बुल्स की, तो टीम के अब मेन रेडर बन चुके हैं भरत हुड्डा। स्टार्टिंग में भाई मेन रेडर का काम यहाँ पर विकास खंडोला को करना चाहिए था, लेकिन भाई यहाँ पर भाई विकास खंडोला की फॉर्म थोड़ी सी वीक चल रही है और भरत हुड्डा लगातार अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं, मल्टी पॉइंट रेड्स कर रहे हैं लगातार भाई यहाँ पर पॉइंट्स लेके आ रहे हैं और टच पॉइंट में बिलीव करते हैं, बहुत शानदार प्लेयर है। इवन कैप्टनसी के सबसे सेफ ऑप्शन भी रहेंगे। राइट लेफ्ट दोनों साइड से रेड करेंगे, मोस्टली रेड राइट से करते हैं। वहीं अगर बात करें विकास कंडोला की, तो लेफ्ट साइड से रेड करेंगे और आज आपके लिए भैया एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं अपनी टीम के लिए, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट आप इसे अपनी टीम में रख के चल सकते हो। वहीं अगर बात, और अगर आप दोनों में से किसी एक को लेकर जाना चाहते हो ना, तो भाई फिर आपके लिए बिल्कुल ईजी चॉइस हो जाएगा भरत। हाँ, अगर आप दोनों को लेकर जाना चाहते हो तो आप जा सकते हो। नीरज नरवाल की बात करेंगे, ये भी लेफ्ट साइड से रेड करेंगे और ये भी भाई मोस्टली रेड लेफ्ट से ही करेंगे, वैसे लेफ्ट राइट दोनों साइड से कर सकते हैं। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ है नीरज नरवाल के बारे में, भाई ये डिफेंस में भी योगदान देते हैं, एक दो टैकल भी कर देते हैं। मयूर जगन्नाथ राइट कवर लगातार फ्लॉप, पूरा फ्लॉप शो चल रहा है। इनका जो दूसरा बैकअप राइट कवर है रजनीश, वो भी बुरे तरीके से फ्लॉप चल रहा है, तो यानी कि इनके पास राइट कवर की समस्या बनी हुई है। वहीं अगर बात करें भाई सौरभ नांदल की, तो भाई ये यहाँ पर राइट कॉर्नर पर खेलेंगे और बहुत मतलब खेलेंगे क्या, खतरनाक ही खेलेंगे, बहुत शानदार खेल रहे हैं, ठीक है। लेकिन आज इनका ज़्यादा रोल नहीं रहेगा, ठीक है। अमन की बात करें तो अमन आज आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। अमन भाई लेफ्ट कॉर्नर पर खेलेंगे और यहाँ पर भाई सामने वाली जो टीम है ना उनके सारे राइट रेडर हैं। इनकी इसकी बात हम करेंगे जो प्लेयर बैटल है वहाँ पर मैं आपको समझाऊंगा एक एक चीज़ है, ठीक है। वहीं अगर बात करें महेंद्र सिंह, तो महेंद्र सिंह का रोल भी आज इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अगर बात करें यहाँ पर हरियाणा स्टीलर्स की स्टार्टिंग सेवन की, तो यहाँ पर देखिए मंजीत राइट साइड से रेड करेंगे, प्लस कुछ डिफेंस में भी काम कर देते हैं, तो आपके लिए ठीक ठाक प्लेयर रहेंगे। मीतू महेंद्र की बात करें अगेन भाई मैं यही बोलूँगा कि स्मॉल लीग में दोनों में से किसी एक को अगर लेना तो फिर आप मीतू को लीजिए, अदरवाइज भाई यहाँ पर दोनों ही अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। हालांकि मंजीत भाई बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर है, बट यार कुछ उसका लक भी खराब चल रहा है, कुछ वो खेल भी खराब रहा है, ठीक है, दोनों ही चीज़ें। मीतू महेंद्र का आप मान सकते हो कि खेल ज़्यादा अच्छा रहा है, लक तो भाई देखिए ठीक ही चल रहा है, ज़्यादा अच्छा नहीं चल रहा, बट जो खेल में सुधार है ना वो बहुत गजब का किया है मीतू महेंद्र ने, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। राकेश नरवाल बहुत कम रेड करने का चांस मिलेगा, करेगा उसमें भाई ज़्यादा कुछ कर नहीं पा रहा है, तो जीएल मिनी जीएल में ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, स्मॉल लीग में मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा। जयदीप कुलदीप की बात करें तो लेफ्ट कवर पर खेलेगा भाई, ये बंदा बहुत शानदार प्लेयर है और बहुत ही शानदार पॉइंट्स निकाल रहा है, लगातार अच्छा कर रहा है, आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। मोहित की बात करें जीएल मिनी जीएल के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, राइट कवर पर खेलेगा, अभी तक ज़्यादा कुछ इस सीजन प्रभावित नहीं कर चुका है। लास्ट सीजन भाई जयदीप कुलदीप और मोहित की जोड़ी ने कमाल किया था, लेकिन इस साल जयदीप को इस मोहित का साथ नहीं मिला है। इसके अलावा भाई बात करें टीम के राइट कॉर्नर जो कि रहेगा ये बस्तामी, या फिर लास्ट मैच में जो मोनू हुड्डा खेले थे, इनमें से कोई एक रहेगा, जो भी खेलेगा आज भाई वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा ही रहेगा, क्योंकि सामने वाली टीम में लेफ्ट रेडर काफ़ी है। नितिन रावल की बात करें राइट कॉर्नर खेलेगा, बट भाई खेलेगा क्या, भरत शायद आज इसको भाई परेशान कर देगा, ठीक है, तो वो चीज़ है। अब बाकी हाँ अगर आप चाहो तो आप ट्राई कर सकते हो। वहीं अगर बात करें भाई टीम की, तो टीम मैं आपको बना के दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले भाई देख लेते हैं कि क्या प्लेयर्स बैटल रहेगी। अगेन अगर कोई नया प्लेयर खेलता है, कुछ भी बात होती है ना, तो उन सभी चीज़ों की अपडेट और पोजीशन मैं आपको टेलीग्राम पर देता हूँ। और टेलीग्राम चैनल भाई मैं बार बार बोल रहा हूँ ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको फाइनल टीम ज़बरदस्त तरीके से विनिंग सारी चीज़ यहीं पर मिलेगी, ठीक है। अब चलिए भाई यहाँ पर देख लेते हैं बेंगलुरु बुल्स की रेडिंग को। तो ऐसे भरत हुड्डा राइट से रेड करेंगे, बाकी इनके दोनों लेफ्ट रेडर हैं। तो यहाँ पर भाई राइट वाले रेडर यानी कि भरत हुड्डा किसके पास जाएंगे भाई, टीम के लेफ्ट कॉर्नर नितिन रावल और राइट कवर मोहित। दोनों ही कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, तो दोनों में से जिसके पास जाएंगे मेरे हिसाब से पॉइंट निकाल लाएंगे। अगर एक आध बार टैकल भी होते तो कोई बड़ी बात नहीं है, बट मोस्टली टाइम वो इजीली पॉइंट निकालेंगे, ठीक है। यहाँ पर ए बास्तामी आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे ही करेंगे, आज बहुत शानदार प्लेयर है। अगर ए बस्तामी खेलता है तो मेरे हिसाब से लास्ट मैच में मोनू हुड्डा खिलाया गया था, बट बस्तामी की परफॉर्मेंस अच्छी चल रही है। हाँ हो सकता है कोई इंजरी वगैरह उसकी वजह से शायद बाहर बैठे हो एक आध मैच के लिए, तो अगर खेलेंगे तो मस्ट पिक हो जाएंगे, ठीक है। मोनू हुड्डा भी आज आपको ट्राई करना चाहिए, क्योंकि भाई यहाँ से विकास खंडोला और नीरज नरवाल दोनों यहाँ पर भाई लेफ्ट से रेड करेंगे, और भरत हुड्डा की फॉर्म ज़्यादा खतरनाक है इन दोनों के कंपैरिजन में, तो इनको थोड़ा सा टैकल करना इजी हो सकता है। वैसे इजी नहीं होता किसी भी रेडर को टैकल करना, बट उनके कंपैरिजन में भाई भरत हुड्डा को टैकल मतलब भरत हुड्डा कंपैरिजन में विकास खंडोला और नीरज को टैकल करना इजी रह सकता है आज के मैच में, ठीक है। वही अगर बात करें भाई यहाँ पर इनका साथ कौन देंगे, यहाँ पर देंगे जयदीप कुलदीप। तो आज जयदीप कुलदीप का रोल भी बहुत बड़ा रहेगा और ये भाई आज आपके लिए ट्रम्प कार्ड प्लेयर बन सकते हैं, ठीक है। अब अगर बात करें यहाँ से रेडिंग की, तो यहाँ पर 80 से 90 परसेंट रेड करेंगे मंजीत और मीतू, ठीक है। पाँच दस बीस परसेंट मैक्सिमम यहाँ पर भाई रेड मिलेगी राकेश नरवाल को। तो राकेश नरवाल कहाँ पे जाएंगे? ये जाएंगे राइट कॉर्नर पर सौरभ नांदल के पास। अब देखिए अगर आप चाहो ना तो आप सौरभ नांदल को ड्रॉप कर सकते हो, बट सौरभ नांदल क्या है कि भाई ये चेन टैकल लेके आता है, सामने से ब्लॉक करता है, तो ये भाई राइट रेडर्स के ऊपर भी खतरा बनाएगा। बट जो मतलब बोलते हैं ना सात आठ पॉइंट वाला मैच, वो शायद ये नहीं रहेगा सौरभ नांदल के लिए। आज एक या दो तीन टैकल कर सकता है मैक्सिमम, तो ये चीज़ है। हाँ, रिस्क बहुत बड़ा रहेगा ड्रॉप करने का, अगर आप ले सको तो ले लीजिएगा, मैं तो नहीं लूँगा। वहीं अगर बात करें अमन को आज सी वी सी बनाने का रिस्क लीजिएगा, ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कीजिए क्योंकि लेफ्ट कॉर्नर है और भाई इनके जो दोनों रेडर है वो राइट है, तो ये सीधा जाएंगे भाई अमन के पास। अब अमन के पास जाएंगे तो भाई अमन का सपोर्ट करने कौन आएगा? राइट कवर। राइट कवर की जगह पर भाई अब खेलेगा सौरभ नांदल जब राइट रेडर आएगा, ठीक है, क्योंकि भाई राइट रेडर जब भी आता है ना, मैं देखता हूँ बहुत से मैचेस में चलते मतलब चलती रेड में पोजीशन चेंज कर देता है सौरभ नांदल, तो वो सीन है भाई, और इसीलिए इनकी राइट कवर की कमी अभी तक महसूस भी नहीं हुई है टीम को, ठीक है, तो ये चीज़ है। अब अगर बात करें भाई डेमो टीम की, वो मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। अगेन भाई अभी जो भी टीम मिलेगी वो एज ए डेमो आप यूज कर सकते हो, फाइनल टीम टेलीग्राम पर मिलेगी। सौरभ नांदल हमारी टीम में रहेंगे, वहीं अगर बात करें जयदीप कुलदीप हमारी टीम में रहेंगे, अमन हमारी टीम में रहेंगे। इसके अलावा भाई मयूर जगन्नाथ को आप ट्राई करना चाहो कर सकते हो, मैं इजीली ड्रॉप करूंगा, ठीक है। मयूर बात करें अमन की तो सिलेक्शन आप देख सकते हो कितना कम यहाँ पर आपको दिख रहा है। वहीं अगर बात करें जयदीप कुलदीप, भाई ये शानदार प्लेयर है, हंड्रेड परसेंट आपको ट्राई करना ही करना है। सौरभ नांदल तो भाई गच खेल ही रहा है इस सीजन, मतलब खतरनाक खेल रहा है, ठीक है। नीचे अगर आएंगे तो भाई यहाँ पर नीरज नरवाल को आप अपनी टीम में रख सकते हो। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पर भाई ए बस्तामी अगर खेलता है तो भाई ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि जब भी खेला है भाई गजब खेला है, ठीक है। या फिर आप यहाँ से फिर मोनू हुड्डा को अपनी टीम में रख सकते हो, तो मोनू हुड्डा भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। बट अभी के लिए मैं इन दोनों में से किसी को नहीं ले रहा हूँ, मैं यहाँ से ले रहा हूँ भाई भरत को लूँगा और यहाँ से मंजीत को लूँगा, और अब यार मैं मीतू को नहीं ले सकता, ना ही भाई विकास को ले सकता, क्योंकि क्रेडिट इशू है, ठीक है। तो मैं यहाँ से वापस भाई अभी के लिए यार बस्तामी को ले लेते हैं, अगर खेलेगा तो ठीक है, अदरवाइज मोनू हुड्डा को ले लेंगे, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो ये सीन है, अभी के लिए मैं बस्तामी के साथ जा रहा हूँ। सी वी सी की बात करें, नो डाउट कैप्टनसी यहाँ पर भरत के साथ जाएगी। वीसी की अगर बात करें तो वीसी देखिए मोस्टली लोग आज सौरभ ना, सौरभ नांदल को लेके आएंगे, बट मेरा मन है आज यहाँ से मंजीत को या फिर मीतू को, जो भी मैं लेके जाऊँगा उस प्लेयर को लेके जाने का। फाइनल टीम मेरी जो भी रहेगी ना वो मैं टेलीग्राम पर आपको बता दूंगा। अभी के लिए मेरी जो टीम है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइनल है, और यहाँ पर आपके सामने एक बस्तामी की जगह सेवन्थ प्लेयर मैं चेक करूंगा कौन सा लेना है, और वीसी मैं चेक करूंगा, ठीक है। बाकी ऑलमोस्ट फाइनल टीम है, और अभी के लिए आप इस टीम को सेव करके कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। बाकी मैं मिलूंगा आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।